Projective method के अंतर्गत एक और टेस्ट बहुत प्रसिद्ध है जिसका नाम है प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण। इस टेस्ट को 1925 में मॉर्गन एवं मुरे ने विकसित किया। मॉर्गन एवं मुरे के इस टेस्ट में 30 चित्रों का प्रयोग किया जाता है। ये सभी 30 चित्र जो हैं पुरुषों और स्त्रियों के होते हैं, जिनमें से 30 चित्रों में 10 चित्र पुरुषों के लिए और 10 चित्र स्त्रियों के लिए होते हैं और 10 दोनों के लिए होते हैं। परीक्षण के समय लिंग के अनुसार साधारणतः 10 चित्रों का प्रयोग किया जाता है। मतलब 30 में से जैसे 10 स्त्री के, 10 पुरुष के और 10 मिक्सचर हैं, तो पुरुष आया तो उसके आधार पर 10 चुने जाएंगे, स्त्री आई तो उसके आधार पर 10 चुने जाएंगे। कैसे किया जाता है ये प्रयोग? तो परीक्षार्थी जो होता है वह चित्रों को देखता है, अर्थात परीक्षक परीक्षार्थी को चित्र दिखाकर पूछता है कि चित्र में क्या हो रहा है, इसके होने का कारण क्या है, होने का परिणाम क्या होगा, चित्र में अंकित व्यक्ति या व्यक्तियों की विचार और भावनाएं क्या है। मतलब उससे पूछा जाता है कि ये जो व्यक्ति हैं इनमें चित्र में बने हुए हैं, इनकी भावना क्या है, ये क्या सोच रहे हैं। और इन सारे प्रश्नों के पूछने के बाद एक बार और दोहराते हैं, क्या प्रश्न पूछे जाते हैं, चित्र में क्या हो रहा है, इसके होने का कारण क्या है, इसका परिणाम क्या है, चित्र में अंकित व्यक्ति या व्यक्तियों के विचार और भावनाएं क्या हैं। इन प्रश्नों को पूछने के बाद परीक्षक परीक्षार्थी को एक एक करके 10 कार्ड दिखाता है, धीरे धीरे एक एक के बाद। वह परीक्षार्थी से प्रश्नों को ध्यान में रखकर प्रत्येक कार्ड के चित्रों के संबंध में कोई कहानी बनाने को कहता है। जब वह कार्ड दिखा देता है तो उससे क्या कहा जाता है, अब आप एक कोई कहानी बताएं। कहानी बताने के बाद ये विश्लेषण किया जाता है कि व्यक्ति ने क्या देखा, क्या कहानी बनाई, किस तरीके से उसने अपनी प्रतिक्रिया दी। परीक्षार्थी क्या करता है, परीक्षार्थी साधारणतः अपने चित्र को कोई पात्र मान लेता है जो चित्र उसने देखा, और उसके बाद कहानी कहकर अपने विचारों, भावनाओं, समस्या आदि को व्यक्त करता है। मतलब वो देखता तो चित्र ही है, परंतु उस चित्र में अपना ही कोई मैटर बताने लगता है, क्योंकि उसने चित्र कोई कहानी तो वैसी देखी नहीं, पहली बार वो चित्र देख रहा है, तो उस चित्र के आधार पर अपने ही विचारों को, अपनी ही भावनाओं और समस्याओं को व्यक्त करता है। यह कहानी स्वयं उसके जीवन की होती है, ना कि चित्रों की। परीक्षक कहानी का विश्लेषण करके उसके व्यक्तित्व की विशेषताओं का पता लगाता है। इस परीक्षण द्वारा व्यक्ति की रुचियों, अभिरुचियों, प्रवृत्तियों, इच्छाओं, आवश्यकताओं, सामाजिक और व्यक्तित्व संबंध आदि सभी जानकारियों को प्राप्त करके उसका विश्लेषण किया जाता है। और इन जानकारियों को बताने के बाद ये भी बताया जा सकता है कि व्यक्ति कैसा है और उसके लिए किस तरीके की फील्ड को चुनना चाहिए, अपने करियर में किस ओर आगे बढ़ना चाहिए। ये सारी चीज़ें इस टेस्ट के आधार पर बताई जा सकती हैं। एक और बात अंत में बता दूं, कहीं-कहीं 30 की जगह इसमें 32 कार्डों का प्रयोग भी देखने में आता है। तो ये हुआ प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, जिसको मॉर्गन एवं मुरे ने 1925 में विकसित किया था। 30 चित्र इसमें प्रयोग किए जाते हैं।